तो इंडिया में जो मैक्सिम्म लोग अपने गाड़ी खरीते हैं वो लगबक दशायरा दिवाली के आसपास खरीते हैं जैसा कि हमाने आप ताहर आने ही वाले हैं और हो सकता है आप मेंसे भी कई लोग अप नई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे होगे तो खेर इसी में मैं आपकी तोड़ी सी मुदद कने वाला हूँ और मैं आपकी साथ शेर करूँगा वो 20 गाणियां जिनके उपर आपको एक लाग रुपे से उपर का डिसकाउंट अभी मिल रहा है तो स्वागत आप सभी का चैनल पे और इसे एक और नए वीडियो में तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं आपको पर नेचोरिल यह स्पृरिटर पे मिल रहा है बट इसके वे भी हमारे को डिसकाउंट मिल रहा है तो हॉन्डा उसके उपर 90,000 रुपीस का डिसकाउंट ओफर कर रही है और बात करूँ अगर इस Honda City के price की तो ये 11.82 लेक से 16.35 लेक रुपीज तेक आती है और वहीं जो hybrid है उसकी cost लगबग 20.55 लेक रुपीज एक्शोरूम है तो चलिए अब बढ़ते अपने list पे और आपारे list में 19 नमबर पे आती है Tata की Nexon तो जी हाँ यहाँ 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 पे Tata की Nexon पे आपको 1.15 लेक रुपीज तक टा discount मिल सकता है तो Tata अपने इस popular compact SUV में 16,000 रुपे से लेकर के 1,000 रुपे तक का discount ओफर कर रही है across different variant और वही अगर आप इसका MY 2023 model लेते हो तो उस पे आपको additional 15,000 रुपीज का discount ओफर हो जाएगा और बात करूँ वगर Nexon के price की तो यह 8,000 रुपे से 15,80,000 रुपे तक आ जाती है और Nexon एक लौथी ऐसे गाड़ी है जिसमें आपको CNG भी मिलेगा, petrol भी मिलेगा, diesel भी मिलेगा और EV भी मिलेगा तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने लिस्ट में अगली गाड़ी की तरफ 18 नंबर पे आती है Volkswagen की Virtus और इसके उपर आपको 1,20,000 रुपे तक का discount मिल जाएगा तो Virtus में हमारे को दो engine option मिल जाते हैं पहला 1 लिटर का turbo petrol engine और दूसरा 1.5 लिटर का turbo petrol engine और जो 1 लिटर का turbo petrol engine है उसमें हमारे को automatic and manual transmission मिल जाता है बट वहीं जो 1.5 लिटर लागा turbo petrol engine है उसमें हमारे को सिब DCT transmission मिलता है जैसे मैंने बताई दिया कि इसमें आपको across the variant 1.2 लाग रुपीज तक का discount ओवर गिया जा रहा है और बात करूंकर Virtus के price की तो यह 10.9 लाग रुपीज से 19.15 लाग रुपीज तक आ जाती है अब बढ़ों के लिस्ट में अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो 17 लाग रुपीज तक का massive discount ओपर गिया जा रहा है तो खेर नोट करने वाली बात है यह कि Nissan Magnet का facelift वीडियो है तो इसमें आपको कुछ additional discount भी मिली जाएगा क्योंकि अगर आप इसका outgoing model लेते हो तो Nissan के Magnet में हमारे को दो engine option मिल जाते हैं और दोनों ही वन लिटर के petrol engine है बट उसमें से एक turbo petrol engine है और दूसरा naturally aspect petrol engine और जो Nissan के अभी existing Magnet आती है pre facelift version उसकी जो price है वो 6 lakh से start हो जाती है और 10.66 lakh रुपीज तक चली जाती है बागी जैसे मैंने कहा कि इसका facelift भी due है जो कि अभी recently couple of days में launch हो जाएगा तो आप उसको भी देख सकते हो तो चलीए फिर बढ़ते हैं अपने list में अगली गाड़ी की तरफ और वो है Maruti की Grand Vitara और Maruti अपनी Grand Vitara पे 1.28 lakh रुपीज तक का discount ओफर गर रही है तो Maruti की इस Grand Vitara में आपको एक तो mild hybrid engine मिल जाता है एक strong hybrid मिल जाता है साथी यहां पे हमारे को CNG भी मिल जाता है और इसकी जो सबसे खास बात है कि इसमें हमारे को all wheel drive option भी मिल जाता है तो अगर आपको एक काफी जादा fuel efficient गाड़ी चाहिए तो आप यह Grand Vitara को consider कर सकते हो और बात करूं अगर इसके price की तो यह 10.99 lakh रुपीज से 19.93 lakh रुपीज तक आ जाती है तो चलिए फिर आप बढ़ते हैं list में अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो 15 नमबर पे आती है Kia की Seltos और यहाँ पी Kia अपनी Seltos में 1.3 lakh रुपीज तक का discount ऑवर कर रही है तो Kia की Seltos में हमारे को petrol और डीजल दोने इंजन option मिल जाते हैं और बात करूंगर इसके price की तो यह 10.9 lakh रुपीज से start होकर के 20.34 lakh तक आ जाती है तो बढ़ते है लिसमें अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो 14 नमबर पे आती है Citron की C3 Aircross तो यहाँ पे इस C3 Aircross में आपको Citron 1.5 lakh रुपीज तक टा discount ऑवर कर रही है तो Citron की जो C3 Aircross है यह काफी spacious SUV है जिसमें आपको optional 3 row setting भी मिल जाती है और इसमें भी आपको manual और automatic gearbox मिल जाता है और बात करों अगर इसके price की तो यह 8.49 lakh रुपीज से start हो जाती है और 14.55 lakh रुपीज तक आ जाती है तो बढ़ते है लिसमें अपनी अगली गाड़ी की तरफ और 13 पोजिशन पे आती है Tata की सवारी और Tata अपनी सवारी में 1.65 lakh रुपीज तक का discount ओवर गर रही है तो अगर मैं इसके discount को break up करूँ तो Tata सवारी का अगर आप MOI 2024 model लेते हो तो जो उसमें discount range है वो 50,000 से 1.4 lakh तक चला जाता है बट वहीं अगर आप इसके MOI 2023 वाला version लेते हो तो उसमें आपको additional 25,000 का discount मिल जाएगा और Tata सवारी की जो प्राइस है वो 15.49 lakh रुपीज तक का discount ओवर गर रही है तो MG की जो हेक्टर है ये 1.5 liter के turbo petrol engine और 2 liter के diesel engine option के साथ आती है और बात करूँ अगर इसके price की तो ये 13.99 lakh रुपीज से 22.93 lakh तक आ जाती है तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली गाड़ी की तरफ 400 तो अगर आप EV का ब्लान कर रहे हो तो ये आपके लिए एक अच्छी चोईस हो सकती है तो महिंद्रा अपनी XUV 400 में 3 lakh रुपे तक का discount ओफर कर रही है तो महिंद्रा की जो XUV 400 है जो इसकी price है वो 16.74 lakh से 17.49 lakh रुपीज तक आ जाती है तो चलिए फिर आप बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली गाड़ी की तरफ और 9th स्पॉर्ट पे आती है Mercedes की A-Class Limousine तो Mercedes अपनी इस A-Class Limousine पे 3 lakh रुपे तक का discount ओफर कर रही है और बात करूँ अगर इस A-Class Limousine की price की तो ये 46.05 lakh रुपीज ते start हो जाती है अब बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो 7th स्पॉर्ट पे आती है Toyota की Camry अब बढ़ते हैं लिस्ट पे अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो 6th स्पॉर्ट पे आती है Volkswagen की ताइगून अब फोक्स्वाइगन अपनी इस ताइगून पे 3,7,000 रुपीज तक का discount ओफर कर रही है तो यहाँ पे जो maximum discount ओफर किया जा रहा है वो model यह 2023 वाले stock पे दिया जा रहा है तो basically यहाँ पे फोक्स्वाइगन अपने M.Y.2023 का stock है वो clear करना चारी है और उस पे आपको huge discount मिल जाएगा बट वहीं अगर आप इसके M.Y.2024 वाला model लेते हो with 1.0 liter engine तो इसमें आपको 60,000 से 1.25 लेक तक का off मिल जाएगा तो अब बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो 5th spot पे आती है Jeep Compass और Jeep अपनी Compass पे 3.15 लेक रुपीज तक का discount ओवर गर रही है और बात करूं अगर इसकी price की तो यह 18.99 लेक से 32.41 लेक रुपीज तक आ जाती है अब बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो 4th spot पे आती है MG की Glosser और MG अपनी Glosser पे अप्टू 6 लेक रुपीज तक का discount ओवर गर रही है तो जल्दी MG की Glosser में हमारे को एक major update दिखने वाला है बढ़ उससे पहले अगर आप Glosser लेने का बाम कर लो तो आप उसमें अच्छे खासे पैसे बचा सकते हो तो currently जो Glosser है वो 38.8 लाक रुपीज से 43.16 लाक रुपीज तक आ जाती है तो अब बढ़ते हैं इसमें अपनी अगली गाड़ी की तरफ और वो है Toyota की Hilux और Toyota अपनी Hilux पे 7 लाक रुपीज तक का डिस्कॉंट आवर कर रही है तो Toyota की इस Hilux में हमारे को 2.8 लीटर का डिसल एंजन मिलता है जो की Manual and Talk Converter Automatic Gearbox के साथ आता है और इसमें हमारे को 4-wheel drive भी as a standard मिल जाता है और बात करूँ अगर इसके price की तो 30.4 लाक रुपीज से स्टार्ट होती है और 37.9 लाक रुपीज तक यह Hilux चली जाती है अब बढ़ते हैं लिस्ट में अपनी अगली गाड़ी की तरफ तो अगेन वो एक EV है और Kia की तरफ से तो वो है Kia की EV6 अगर बात करूँ इस Kia EV6 के price की तो यह 60.97 लाक रुपीज से लेकर के 65.97 लाक रुपीज तक आ जाती है अगर फाइनली हमारे लिस्ट की आकरी और नमबर उन पर आती है जीप की ग्रेंट चिरों के अगर जीप लगबग 12 लाक रुपे तक का discount over गर रही है तो जीप की यह flagship SUV इंडिया में fully loaded single variant में आती है और इसमें हमारे को 2 लिटर का turbo petrol engine मिल जाता है जो की 8-speed के automatic transmission के साथ आता है और बात करूँ कर प्राइस की तो यह 80.5 लाक रुपीज एक शोरूम पे आ जाती है तो यह थी लिस्ट उन 20 गाडियों की जिसपे आपको 1 लाक रुपे से ज़्यादा का discount मिल रहा है बट नोट कर लीजिए जो maximum discount है वो आपको MY 2023 जो model है उससी पर offer किया जा रहा है बागी आप मुझे कॉमेंट कर बताओ कि किस गाड़ी के उपर आपको detailed कि कीस गाड़ी के उपर आपको जादा डिटेल में वीडियो चाहिए मागी वीडियो पसंद आया तो लाइक मार देना चैनल पर ञे हो यह अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीस सब्सराइब नहीं हिया